हेलो दियर स्टुडेंट्स कैसे हैं आप आइम युरी केमेश्टी टीचर अविनाश सर और अपना क्लास 12 का चेप्टर नमबर 9 चल रहा है कोडिनेशन कंपाउंड आज मैं आपको उसका क्रिस्टल फील्ड थेोरी का फाइनल एंड लास्ट वीडियो लेकर आएं क्रिस्टल फील्ड थेोरी के अगर आपने बात करें बच्चो तो इसका पार्ट वन और पार्ट टू मैंने अल्रेड़ी दो वीडियो जिसके अप्लोड कर दिए फर्स्ट ओफ और प्लीज उन दौनों वीडियो को आप जरूर देख लेना अगर आप उन दौनों वीडियो को देख लेते हैं तो आज का वीडियो एकदम हंडर परसंट आपको गेन होगा कमप्रिटली समझ में नहीं आएगा मैं क्रॉसी स्क्रेंगा जिए अगर आप देख रहे हो तो भी समझ में आए क्लियर है चलो स्टार्ट करते हैं कॉडिनेशन कंपाउंड का क्रिस्टल इसमें टेट्राहेडल और ओट्राहेडल फिल्ड में इन दोनों फिल्ड में पर ने बात की थी आज अपनको क्रिस्टल फिल्ड फिल्ड थियोरी का पार्ट 3 देखना है टॉपिक का ने में बहुत इंपोर्टेंट Electronic Configuration of D-Orbitals in Central Metal Atom और आयन इन ओट्राहेडल फिल्ड में Central Metal Atom या आयन का जो Electronic Configuration होता है D-Orbitals का उसको देखना है Crystal Field Theory Central Metal Atom या आयन के जो D-Orbitals है उसी पर फोर्केस करती है और यह बताती है हमें कि When ligand approaches towards the orbitals of Central Metal Atom or Ion for the formation of coordination bond then energy of the system is increases due to the repulsion between the electrons of Central Metal Atom or Ion and electrons of the ligands So that is why this increases energy split the 5 D-Orbitals which is degenerate before splitting into two energy levels. First is T2G energy level and second is EG energy level. If you talk about ultra-headle field then T2G energy levels becomes lowered energy and EG energy levels becomes higher energy. Okay due to the structure of EG orbitals and the position of ligands. But if you talk about tetra-headle field then this splitting becomes reverse. That means EG set of orbitals get lowered energy while T2G set of orbitals get higher energy. Autra-headle field में ligands axis के उपर से आते हैं बच्चों इसलिए जो 5 D-Orbitals होसे हैं उसमें से EG जो set होता है orbital का जिसकी dumbbell axis के उपर पढ़ती है वो higher energy के हो जाते हैं और T2G set ऑफ जो orbital होता है जिसकी dumbbells axis के बीच में लाई करती हैं वो जो रिपल्सन से बच जाते हैं ligands के रिपल्सन से इसलिए उनके T2G set जो होते हैं वो lower energy के होते हैं एक्सिस के बीच में से अप्रोच करते हैं सेंट्रल मेटल एटम की तरफ इसलिए क्या होता है अब की बार T2G set of orbitals जो होता है वो रास्ते में पढ़ जाता है रिपल्सन जादा होता है इसलिए उसके energy high हो जाती है और easy set of energy के जो होती है वो lower हो जाती है यह मैंना आपको discuss किया था पार्ट टू वीडियो में ठीक है पार्ट बन और पार्ट टू में आप अपनको यह देखना है कि जब पूरा complex बन गया complex बन चुका है splitting वज़ारा सब हो गई है उसके बाद आप अपनको central metal atom या आयन के जो electrons है ठीक है वो according to आफ़ बहुत प्रिंसिपल ही भरने सबसे पहले lower energy में फिर higher energy में electrons बरने लेकिन टीटू जी सैट और EG सैट में electrons किस तरह से field करने है अपनको यह बहुत इंपोर्टेंट है octahedal field में tetrahedal field में तो इतना important नहीं है मैं बाद में बताऊंगे क्यों but octahedal field में बच्चो इस वेरी वेरी configuration को ligands की nature strong है या ligands की nature weak है तो इन सब चीजों की बाते आपन आज इस वीडियो में करेंगे चलो तो देखो first of all अपनको electronic configuration भरने से पहले देखना है first we see nature of ligands का जो nature है वो किस तरह के का है यह अपनको देखना है nature में बताया था आपको या तो ligands strong field होते है या बच्चों ligand weak field होते है strong field ligand में example ज्यान रखना आफ c o c n minus o x minus 2 e n amine यह है कार्बोनाइल यह है साइनो यह है ओक्जेलेटो यह है अथाइलिन डायमाइन और यह है अमीन यह सारे ligands बच्चों strong field ligand होते हैं while we talk about weak field ligand है तो weak field ligand कौन से होते हैं बच्चो x minus जितने भी हिलाइड होते हैं like fluoride chloride bromide iodide these are weak field ligands और h2 भी weak field ligand होते है जनरल यह हमारी weak field ligands कामाते हैं यह strong field ligands कामाते हैं rather than these ligands तो बहुत तरीके के होते हैं अच्छा एक चीज़ यह और आती है कि strong field ligand और weak field ligands जो होते हैं इनको हम किस तरह से categorize करते हैं हमने यह कैसे कर दिए कि यह ligand strong यह weak है तो यह सारा कुछ इसके पीछे 2-3 theories काम करते हैं जो हमारे अभी syllabus का इस्सानी है बट अगर time हुआ तो इसके उपर में एक video जरूर बनाऊंगा ठीक है अच्छा अब एक बात करते है इस्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज की इस्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज वो सीरीज होती है जो ligands को उनकी strength के basis पे जो है डिवाइड करती है मतलब क्या है कि जब कोई ligand central metal atom यह की तरफ अप्रोच करे जा ठीक है तो अप्रोच जब वो करे जा तो यह जो 5D orbitals होंगे यह 5D orbitals दो energy set में split होंगे इन केस ऑफ और ट्रेटल फील्ड वी नो देट टीटू जी सेट लोगा बैरी सेंटर है यह कौन से सेंटर है बैरी सेंटर क्या होता है जहां से splitting start होती है तो बैरी सेंटर से नीचे चलेगे यह T2G set of orbital और EG set में क्या होता है जो orbitals होंगे वो बैरी सेंटर से उपर चले जाते हैं मतलब हाई energy क्यों हो जाते हैं क्लियर है यह जो gap है यह gap कितना बड़ा होता है इस gap को क्या बोलते है crystal field splitting energy पार्ट टू में जरूर देखना complete detail मिलेगे आपको crystal field splitting energy के मतलब है T2G और EG sets जो है split हो रहे हैं लिगेंड की वज़े से जो energy gap बनेगा उसे अपन crystal field splitting energy बोलते हैं डेल ओ यहाँ पर इसका symbol है O for octahedal field और डेल for gap के लिए अपन यूज करते हैं because यह gap है strong legend इस gap को बढ़ा को रखते हैं और weak legend इस gap को छोटा रखते है के लिए strong legend इस gap को बढ़ा रखते है weak छोटा रखते हैं इसे इनकी strength बोलते है strong field legend की strength ज्यादा बड़ी होती है ठीकिन ज्यादा बड़े gap से वो divide करते है EG और T2G set को जबकि जो weak legend होते है यह छोटे gap से divide करते हैं क्योंकि इनकी strength बहुत ही weak होती है तो strength के basis पे weak और strong field legend को अपने अरेंज किया हुआ है ठीक है और एक series बनाई हुई है जिसको अपन बोलते है spectrum chemical series एक वीडियो में उस series पर जरूर बनाऊ है उसकी क्या application सब और उसकी super trick है मेरे पास जिससे आपको series पूरी याद करने की ज़रत नहीं पड़ेगी उस trick को आप देख लो सीरीज आपको automatically याद हो जाएगी एक वीडियो बनाऊंगे में ट्रिक ऑफ इस्पेक्ट्रो कमिकल सीरीज इस्पेक्ट्रो कमिकल सीरीज को लर्न के ट्रिक क्या है तो उस series से ही हमें पता चलता है कि कौन से legend strong है कौन से weak है तो यह weak से है और यह strong है तो सबसे पहले nature देखते legend की strong field legend weak field legend strong field legend की बात करें तो उस case में gap बढ़ाएगा या gap चोटा है जा more CFSE होगी due to strong field legend less CFSE होगी due to weak field legend अच्छा मैंने आपको पिछले वीडियोज में pairing energy की बात और की थी strong field legend अगर होगा ठीक है ओटा हेडल field में तो CFSE की value ज़्यादा आ रही है तो वो value जो होती हो pairing energy से ज़्यादा निकल जाती है वो value किस से ज़्यादा निकल जाती है वच्छों pairing energy से ज़्यादा निकल जाती ह क्लियर है लेकिन अगर strong field legend की जगे weak field legend है octahedal field में तो फिर क्या होता है CFSE की value कम होती है और वो pairing energy से कम रह जाती है क्लियर और हैं दोनों case तो pairing energy की value यहाँ ज़्यादा आएगी CFSE की value यहाँ पे कमाएगी तो यह बहुत important है इससे फिर होगा क्या इससे होगा यह कि जो फॉर्थ electron होगा system का यह मैं आपको भी समझा हूंगा इधर configuration लिखते वक्त फर्स्ट सेचिंड थर्ड निक जो फॉर्थ electron होगा system का वह paired हो जाएगा T2G सेट में due to less pi pairing energy कम है ना तो electron CFSE क्या होती है गैप होते है तो electron देखो जैसे for example अपने एक electron जैसे यहाँ पर मैंने first electron रखा बच्चो ठीक है एक इलेक्ट्रों सिस्टम है डीवन सिस्टम होगा तो यह मुझे एक electron रखना पड़ेगा तो मुझे यहाँ पर एक electron रखना पड़ेगा देखो उसको देखो D1 को और फिर इसको देखो एक electron यहाँ पर रखना पड़ेगा अब इस एक electron को मुझे क्या करना है क्लियर सी बात है अरेंज करना है ठीक है अटॉर्डिंटू एनरजी लेवल लोग एनरजी किसकी एटीटू जी की तो इसमें पहले electron बेजना है ठीक है तो एक electron इसमें चला जाएगा क्लिए अब चाहे कि अगराली को इससे कोई फरत न पढ़ने ही पहले फिरले अरफड़किंतर है अगर बात करें डिटू सिश्टू सिश्टम की बात करें तो धी ज 26 natto aham 116-7-8-8-9-8-8-9-E comes look at the जुकि आफ़ बीट्रीट्रीर अगर मैटल का इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिगेशन आपने देख लिया और उसमें आपने पाया कि इलेक्ट्रोन जो हैं डी और्बिटल में एक हैं दो है यह तो इसकेस में क्या होगा electronic configuration आपको ऐसे लिखना है T2G1, T2G2, T2G3 same weather, strong field और weak field, बले elegant कैसा भी हो इसका कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है लेकिन कहानी स्टार्ट होती है फरक पढ़ने की fourth electron से क्योंकि fourth electron अगर मानलों अपन D4 system की बात करते हैं तो यह fourth electron यहां तो आजाएगा बट इसको अपन fourth electron के सामने दो रास्ते होते हैं या तो fourth electron T2G में pair हो जाए यह fourth electron jump होके EG में चला जाए दो situations है नहीं फर्ष्ट, second और third electron के पास तो कोई रास्ता ही नहीं तो सीधा यह की रास्ता था यहां आना है लेकिन fourth के पास तो अगर वो यहां अपन रखते हैं तो पेर्ड होगा ना देखो इस तरह से पेर्ड हो जाएगा फश्ट ही है यह fourth हो जाएगा पेर्ड होना पड़ेगा उसको और पेर्ड होने के लिए पेर ही एनरजी चाहिए लेकिन अगर एक रास्ता और अगर अगर अपन देखेंगे यह इलेक्ट्र उपपर भी तो जा सकता है इजिन जा सकता है इसके लिए अपन को इस गैप को पार करना पड़ेगा that means हमें cfse के बराबर एनरजी चाहिए इलेक्ट्रोन को तो कहने के मतलब यह है कि यहाँ पर cfse के बराबर एनरजी चाहिए फूर्थ इलेक्ट्रोन को ठीक है और दूसरा रास्ता यह है कि उसको पेर होने के लिए पेरिंग इनरजी चाहिए तो किलियर सी बात है जो एनरजी कम होगी वह काम पहले होगा तो पेरिंग एनरजी कम है cfse के चाहिए तो इलेक्ट्रोन को रास्ता चूज करेगा बताओ बच्चो को रास्ता चूज करेगा टी टूजी में जाने वाला रास्ता इसलिए लेक्ट्रोन टी टूजी सैट ओफ और बिटल में ऑक्युपाई हो जाएगा इंस्टी डॉफ की वह ईजी में जाए तो इस ट्रॉंग फीड लिगेंड अगर होता है तो उस केस में क्या होगा इलेक्ट्रोन यहां पर पेर कर जाएगा तो फिर इसलिए लेक्ट्रोन गैट इन टी टूजी सैट डीटू रहस पाई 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 इसलिए लेकिन अगर्य वीक फील्ड लिगेंड की बात करें तो वीक फील्ड लिगेंड में 1st 2 3rd तक तो बोए दिक्टत है नहीं आया लेकिन फोर्त में क्या हो जाए वह अधो रास्ते हों नों को EGOT Two G set को क्योंकि इनकी strength कम होती है spectrochemical series की के ठीक है strength कम होती है तो इसलिए क्या हो बच्चो जो फॉर्थ electron हो दो पेर नहुंग करके अब और चला जाएगा this is very very important crucial point fourth electron उपर चला जाता है और उपर चले तेजो T2 G3 और E G1, जब कि इस्टॉन फील लिगेल में, D4 में दो चेज बनेगे, स्टॉन फील लिगेल में क्या हो रहा है, T2 G में ही चार हो आजए, और E G में एक बिन ही, अब बात करते हैं, बच्चो दी 5 के, दी 5 में क्या होगा, अगर हम यहाँ बात करें, डी फाइब की तो सीधी से बात है इलेक्टोन पांचो अभी यह पेर हो जाए उपर नहीं जाएगा यहां तुछ से इम बात रहेगी लेकिन वीच में क्या होगा इलेक्टोन देखो वीच में क्या होगा यह 50 एलेक्टोन रहा है आ हैं तो सहीं दर देखते हैं यह 50 Central नहीं यहां पर यह 50 लैक्त। और यह 50 का चला जіє अई पपर ही चला जायए एंस उपपर जाने में कि다 मेल रिचısı रही है एस अंपिर टो प्ऺयर प्रिगर्फ इस सिस्टम ठीड के तो इस तरह से उपनेότεं इनकी बात करते हैं तो आप बार हटा देते हैं इसको आप नोट कर लेजिए इसके बाद अपने बात करेंगे बागी D6, D7, D8, D9 and D10 सिस्टम्स की चलो बच्चो तो अब अपन बात कर लेते हैं D5 तक की हमारी बात होगी D6 और D7, D8, D9 और D10 गी जो फिर इंपोर्टेंट है, D6 स्टॉंग फील्ड लिगेंड की बात करें तो T2, G6, EG0 इलेक्रन कॉन्फिगरेशन बनेगा सेंटर मेंटल एक्टम का और वीक फील्ड लिगेंड में बच्चो बनेगा T2, G4, EG2 अच्छा इसको उपर एक्स्प्लेइन करते हैं कैसे बन रहा है देख वाजर स्टॉंग फील्ड लिगेंड की बात करें यह हमारे पास 5D और्बिटल से नीचे T2G सेट और्बिटल होता है उपर EG सेट और्बिटल होता है यह T2G सेट है यह EG सेट है क्लियर है यह बैरी सेंटर होगे हमारा यह जैप होगे हमारा डेल ओ किस्टल फिल्ड इस्पिल्टिंग एनरजी और फॉर अट्टाडल कंप्लेक्स अगर छे लेक्टोन की बात करें तो यह पर 6 रखेंगे 12345 और यह 6 फर्स्ट चला जाएगा कोई प्रॉब्लम नहीं सैकिंड में कोई प्रॉब्लम नहीं फॉर्थ लेक्टोन उपर जाएगा यह नीचे रहे यह डिपेंड करेंगे लिए इस ट्रोंग यह वी क्या होगी कम होगी गैप बढ़ा होगा इसलिए लेक्टोन पेर कर जाएगा फॉर्थ भी और शिक्स भी तो इस तरह बनके टी-टू-जी-6 और एजी में एक बी नहीं तो यह इस तरह सेटिस्पाइड हो होगा लेकिन अज़र वीट फील्ड की बात करते हैं तो देखना बहुत ही इंपॉर्टन बात में आप बताने वाला हों को वन टू-टू-ट्री-फोर-फाइव और यह सिक्स है ठीक है गैप छोटा है यह हमारा उग्या एज और यह मारा उग्याँ टीटू-जी यह बचोंगे डेल ओब बात बताओ यह बैरी सेंटर होगा हमारा छैंग जाएगे फस्ट सेकिंग थर्ड में कोई प्रॉब्लम निया चले जाएगि फोर्थ इलेक्ट्रों उपर जाएगा विकोज सी एफ सका में वील्ल इमीन शुर्ब कुछ यह को उसक जाए विखते इलेक्ट्ट उसके सामने फिर से दो रास्ते आगे छटे इलेक्ट्टर लाइकには जो अगुत नीचे करना है और नीचे के वह पर घड़ान कुछ ठीक है तो कि लिए वसी बात हो रखाउ पेर नीचे करेगा जा उपर करेगा इस गैप को भी आपने इस अंहीं करना पर उपर भी जम्ड करना पड़े चाहिए और पेरिंग हो चाहिए यहां तो इस से पहले तो क्या था धि? पहले तो क्या था ओली सीएफसी चाहिए होती थी अब क्या सीएफसी बची और पेरिंग चीए तो किसमें फायदा है नीचे कर आने में क्लियर है तो सिट इनेक्टों यह नीचे की तरफ पेर कर जाए कहा इसलिए मैंने बोला ती टू जी में फोर और इजी में टू चले और इसमें क्या होगा बताओ अब इसमें पेरिंग नीचे होती जाएगी तो इसमें हो जाएगा बढ़ा दो इसको टी टू जी फाइव एजी टू क्लियर है अच्छा डी एट की बात करें तो डी एट जो अब दोनों के लिए सेम हो जाएगा देखो कैसे बाइस से बात है होगे अब सीसी बात है यहां पर क्या होगा दो इलेक्ट्रोंगितंव धनते हैं यह जाएगे तो यह जाएगा सी एट का बनेगा और वीक मिन क्यों होगा है है यह इंट में स्टेव ब्राइड होगे उसके बाद कितने बरने मुझे दो और बर ने तो यह बढ़ने ऑफ एक और यहां पर जाए है तो क्या हो जाए जाए है लेकिन वी इपने 9 करें यह तो यह भीक यह में कि यह जाए है तो यह सब्सक्राइब वो ही आ रहा है कि लिए रहा है तो D8 में क्या हो जो बच्चो यह हो जा है लेक्टिनीक कॉन्फिगरेशन T2 G6 और EG2 यह कॉन्फिगरेशन है ऐसे D9 में क्या है बच्चो T2 G6 अब EG में जाना है T2 जी कंप्रेट होगा 6 के साथ ठीक अब EG में जाना है और EG मुझ आएगा 3 और D10 में क्या हो बच्चो T2 G6 EG4 तो इसको आप नोट कर लीजिए यानि कि हम एक इंपॉर्टन बात यहां पर मैं आपको यह बता देता हूँ देखो D10 में T2 G6 EG4 परके देखना हूँ ठीक है तो इन तीनों में फिर से क्या हो गया इन तीनों केसे में फिर से क्या हो गया सेम कॉन्फिगरेशन वेदर लिगेंड इस स्टोंड और वीट मतलब चाहे लिगेंड इस स्टोंड हो चाहे लिगेंड वीट हो उसे कोई फराख ने पढ़ने वाला कॉन्फिगरेशन सेम रहे हूँ थेंक्यू वेरी मच्छ यह अपने आज स्ट्रोंड फिल्ड और गूर्ड फिल्ड इगेंड के केसिस में ऑ्ट्राइडल कॉम्प्लेक्सस के मैटल के सेंट्रल मैटल एक्टम के इलेक्रि कॉन्फिगरेशन को जाना है नेक्स्ट वीडियो में अपन टैट्राइडल कॉम्प